और अल्कोशों के आपो delta हो व That's कि ए प्रक्ष्प आपू वाटर निकल से दो तॉरा कीि रिक्ष्ण और आर्ट्य टेडिस्स बड़ी हैं रहे हैं ऐसे हमेऻ़ और अगर के साथ साथ ने करते जो तो यकीनल आखर में आप लोगों की उम्रता बोज नहीं पड़ेगा और आप लोग ज़दा सक्सेस्फुल हो गया तो डी हाइड्रेशन यह एथिन हो रहे और अगर यहां से ओज निकल जाएगा अलपा कारवण से और बीटा कारवण से एक एच निकल जाएगा वाटर निकल गया और बागे रहे गया च्छू इधर भी रहे गया च्छू और इधीन के अधर अलिमिनेशन एक्षिन हुए हैं अलिमिनेशन सिर्फ प्रड़क निकले हैं अलिमिनेशन और कौन सी और का बाउन टूट है C और OH का मतब C और C और H का बाउन टूट है that is a bond breakage और अगर एथिनोन को कंसंट्रेटर सर्फ्यूरी के सरूट 140 डिरी सनिग्रेट पर हीट करो तो 140 पर एक ही मालिक्यूल के अदर OH और H ने निकल सकते बलके एक मालिक्यूल का निकलेगा OH और दूसरे मालिक्यूल का निकलेगा H जैसे इसका OH निकला इसका H निकला 140 पर तो यह बना CH3 CH2 that means C2H5 O फ ठोकसी, इधेन और इसके अंदर क्या होगा है इसके अंदर सबस्ट्यूटिशन हुई है और सबस्ट्यूटिशन के अंदर जो पहले बांड उटे वह कौन थी यह C और O का बांड हूँ है जब कि इसके अंदर O और H का बांड है हेल्इ सिफ हो एड होएड बरेकेच और यह बड़ा फ्रिक्टी इए अग्रमै आद इसको मालेक्ट वर कॉलिग डू यह है और मालेक्ट्यों गआयए इससमें अचिक लेक्ट ग्रल में लेक्ट्रॉपाय क हाइड्रोजम और इथाboarding लिख इथाईल भी एलेक्ट्रोपाय है, तो इसके लियास होगी, इलेक्ट्रोपिलिक सबस्टिटिजिशन, और उवराल, सबस्टिशिशन रेंच, और अगर, फासफ़रस स्ट्राइल कोलराइट से, एथाइल को मिलाओ, तो 3 मोल, और बनेगा, इथाइल कोल्राइट along with फास्फोरस असिट और अगर एथनोर को फास्फोरस पेंटा कोल्राइट से मिलाओ तो बनेगा इथाइल कोल्राइट हाइड्रो क्लोरिंग इसट और फास्फोरस ओक्सी कलोराइट